नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे हमारे यूट्यूब चैनल में। आप देख रहे हैं svt790। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं कि यदि आपके दांत बहुत ज़्यादा पीले हो गए हैं तो उस केस में आप कौन से घरेलू नुस्खे का प्रयोग करें जिससे आपके दांत सफ़ेद हो जाएं और आपको कोई नुकसान भी ना हो। दोस्तों वैसे तो बहुत सारे जो इस टाइप के दवाएं आती हैं, बहुत सारे इस टाइप के मंजन्स आते हैं, लेकिन उससे आपको काफ़ी ज़्यादा साइड इफेक्ट होता है और आपके मसूड़ों के ऊपर काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है। अगर आप इनो का प्रयोग करते हैं तो उससे आपके मसूड़ों के ऊपर काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है। तो आज हम आपको जो नुस्खा बताने जा रहे हैं इससे आपके जो मसूड़ों के ऊपर कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा, कोई नुकसान नहीं होगा और इससे आपको काफ़ी जल्दी आपके जो दांत जो है काफ़ी जल्दी आपके सफ़ेद हो जाएंगे। लेकिन वीडियो करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में घंटे का आइकन आएगा उसे प्रेस कर दीजिए ताकि इन फ्यूचर कोई वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करें तो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों बात कर लेते हैं कि यदि आपके दांत पीले हो गए, पीले होने के कई कई सारे कारण होते हैं। जैसे बहुत लोग कोल्ड ड्रिंक का ज़्यादा प्रयोग करते हैं तो उस टाइम पे उनके दांत पीले हो जाते हैं, या फिर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो तंबाकू का सेवन करते हैं, स्मोकिंग करते हैं, सिगरेट पीते हैं या फिर गुटखे का सेवन करते हैं तो उस कारण भी उनके दांत काफ़ी ज़्यादा पीले होने लगते हैं। तो वो लोग अगर ये इस नुस्खे का प्रयोग करते हैं तो उनको काफ़ी बेटर रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा बिना किसी नुकसान के। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों और आपको बताते हैं कि कौन-कौन से नुस्खे का आपको प्रयोग करना है। तो जो डेली आप मंजन करते हो, चाहे वो कोलगेट हो, क्लोजअप हो, जो भी कोई मंजन आप प्रयोग करते हो, पेस्ट वाला मंजन, उसको आप ले लीजिए। उसको कितना लेना है, जितना आप अपने ब्रश पे लगाते हैं उतना ही लेना है और उसे एक कटोरी में आप रखिए। उसके बाद में आधा चम्मच आप मीठा सोडा ले लीजिए। मीठा सोडा आपके घर में भी उपलब्ध होगा या फिर ना हो तो आप मार्केट से उसे परचेज कर लीजिए। वो आधा चम्मच से थोड़ा कम रहेगा। मीठा सोडा ले लीजिए और उसी में डाल दीजिए, उसी कटोरी में जिस कटोरी में आपने पेस्ट को डाला है, अपने मंजन को डाला हुआ है, चाहे वो कोलगेट हो चाहे वो क्लोजअप हो, कोई भी मंजन जो आप यूज़ करते हो उस मंजन को आप डाल दीजिए। उसमें आप आधा चम्मच मीठा सोडा डाल दीजिए और उसमें थोड़ा सा आप नमक डाल दीजिए, एक चुटकी नमक आप डाल दीजिए उसी पे जो आप कटोरी में स्टोर कर रहे हैं, उसी कटोरी में एक थोड़ा सा आप नमक डाल दीजिए। और नमक के बाद में आपको आधा चम्मच उसमें नींबू का रस डालना है, नींबू का रस डाल दीजिए और उसके बाद में अच्छी तरीके से उसको मिला लीजिए। मिलाने के बाद में इसे आप अपने दांतों पे मालिश करिए। ये आपको ब्रश से करना है, जैसे आप और भी पेस्ट करते हैं, जैसे डेली आप मंजन करते हैं उसी तरह से आपको करना है। डेढ़ से लेकर दो मिनट तक इसको आपको लगातार मालिश करते रहना है अपने दांतों के ऊपर। ध्यान रखिए कि आपके मसूड़ों पे ना लगे, क्योंकि किसी को नुकसान कोई नहीं है, लेकिन इसका आप खास ख्याल रखिएगा कि मसूड़ों पे आपके ना लगे। इसका जो इस नुस्खे का जो आपको प्रयोग करना है वो आपको हफ्ते में दो बार करना है। अगर आप हफ्ते में दो बार इसका प्रयोग करते हैं तो आपके दांत काफ़ी ज़्यादा सफ़ेद हो जाएंगे और आपको पीलेपन से छुटकारा मिलेगा। दोस्तों कुछ लोगों के दांतों में ऐसा होता है कि उनके दांत काले भी होने लगते हैं, तो वो लोग भी अगर इस चीज़ का प्रयोग करते हैं तो काफ़ी बेटर रिस्पॉन्स देखने को मिलता है। दोस्तों कुछ लोग मीठे सोडे के जगह पे आपको बता दूंगा कि आप इनो का प्रयोग करिए, लेकिन मैं सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप इनो का प्रयोग करें, क्योंकि इनो में कुछ ऐसे कण होते हैं जो आपके मसूड़ों पे लगते हुए लगते हैं तो आपके मसूड़े कमज़ोर हो जाते हैं। तो इसीलिए मैं रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप इनो का प्रयोग करें, आप मीठे सोडे का प्रयोग करिए, क्योंकि अगर आप इनो पीते होंगे तो जानते होंगे कि इनो को डालो तो कुछ नीचे उसमें कण रह जाते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा मजबूत होते हैं। तो उनको अगर आप दांतों पे अपने मसूड़ों पे रगड़ेंगे तो उस केस में आपके मसूड़े छिल जाएंगे और काफ़ी ज़्यादा आपके मसूड़े कमज़ोर हो जाएंगे।
तो आप इनो का प्रयोग ना करें, आप मीठे सोडे का प्रयोग करें। उसके साथ में जो भी मंजन का आप प्रयोग करते हैं, चाहे वो कोलगेट हो चाहे वो क्लोजअप हो, कोई भी मंजन आप ले लीजिए जितना आप करते हो। उसके साथ में आप मीठे सोडे का प्रयोग करिए और नींबू के रस का प्रयोग करिए आधा चम्मच, और थोड़ा सा नमक डाल दीजिए। इसका प्रयोग आपको हफ्ते में दो बार करना है और इसके प्रयोग से आपके दांत काफ़ी ज़्यादा सफ़ेद हो जाएंगे। तो मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो में कुछ रहेगा जो हमने आपसे ना शेयर की हो तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नए प्रोडक्ट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।